हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल pradeepedubodh पर। आज आप सभी के लिए bpsc pradhanshikshak परीक्षा 2024 सभी शिक्षक शिक्षक साथियों रिजल्ट का वेट कर रहे होंगे, सभी अपना अपना ओएमआर शीट डाउनलोड कर लिए होंगे और प्रीवियस आंसर की से मिला लिए होंगे। आज आप सभी के लिए bpsc pradhanshikshak परीक्षा 2024 का एक्सपेक्टेड cut off लेकर आए हैं, वो भी 50% आरक्षण पर रिजल्ट जारी करने का आदेश प्राप्त हो गया है, जिसमें महिला अभ्यर्थियों का बल्ले बल्ले। जी हाँ, जितने भी महिला अभ्यर्थी शिक्षिकाएं परीक्षा दी है, यदि वह पासिंग cut off से 2 से 3 नंबर यदि ज़्यादा अधिक ला रहे हैं तो वह निश्चिंत हो जाए, उनका रिजल्ट 100% आने की संभावना बनती है। साथ ही बहुत कम cut off रहने का अनुमान है। जब विज्ञप्ति आया था तो आप सभी को पता ही है कि 65% आरक्षण पर विज्ञप्ति जो है प्रकाशित हुआ था और इसी आधार पर एग्जाम भी हुई। और जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, 65% आरक्षण को रद्द किया और 50% आरक्षण पर जो है उनको यथावत रखा गया। 50% आरक्षण पर रिजल्ट जारी होगा, उसका एक्सपेक्टेड cut off कितना होगा, तो आइए आप सभी को एक एक करके बताते हैं। तो सबसे पहले हम किस कैटेगरी में कितने सीट हैं उस पर चर्चा करते हैं। तो आइए, bpsc pradhanshikshak भर्ती परीक्षा 2024, आप सभी को पता है कि 40,000 प्लस कुल सीटें हैं, जिनमें से यूआर चालीस प्रतिशत पर सोलह हज़ार निन्यानवे सीट है। वही ई डब्ल्यू एस का सीट जो है दस परसेंट आरक्षण उनको मिला है तो चार हज़ार चौबीस सीट बनता है। इसी प्रकार एस सी का छः हज़ार चार सौ उनचालीस सीट है, सोलह प्रतिशत आरक्षण मिला है उनको। एस टी का एक प्रतिशत है, जिसमें सीट बनता है चार सौ तीन। इसी तरह बी सी का बारह प्रतिशत सीट मिला है तो उस हिसाब से आठ हज़ार, सॉरी, चार हज़ार आठ सौ उनतीस सीटें हैं। इसी तरह E W B E B C का अट्ठारह प्रतिशत सीट रिजर्व हैं, उस हिसाब से सात हज़ार दो सौ पैंतालीस सीट जो है निर्धारित है। इसी तरह पी एच विकलांग एस टी के लिए तीन परसेंट है, उस हिसाब से बारह सौ आठ सीट जो है इस पर रिजर्व है। तो आइए बारी बारी से सभी का जो है एक्सपेक्टेड cut off के बारे में हम लोग जानते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप सभी जानते होंगे कि एग्ज़ाम का जो पेपर था वह किस प्रकार का था, किस लेवल का था। तो पेपर का जो लेवल था वह हाई टू मॉडरेट था, है ना। और उसका प्रीवियस आंसर की आ गया है, जो अभी तक नहीं देखे हैं वह ज़रूर अपने मार्कशीट से डाउनलोड करके देख सकते हैं और देख लिए भी होंगे। सभी का अपना अपना मार्क किसको कितना आ रहा है सभी को आप लोगों को पता ही है। तो किस कैटेगरी का कितने मार्क पर सिलेक्शन होगा तो आइए बताते हैं। You are you are की बात करते हैं जहाँ तक मेल और इधर फीमेल। तो you are में एक्सपेक्टेड cut off जो जाएगा इस बार वह मेल के लिए अड़सठ से बहत्तर, अड़सठ से बहत्तर। जिस शिक्षक साथियों को अड़सठ से बहत्तर के बीच मार्क आ रहे हैं वह निश्चित हो जाए, इनका जो है रिजल्ट हो जाएगा। इसी तरह जहाँ तक you are female की बात करते हैं तो इनका जो cut off होगा वो अंठावन से बासठ, अंठावन से बासठ रहने की संभावना है। चलिए इसी तरह E W S, E W S, तो ई डब्ल्यू एस मेल की बात करते हैं तो ई डब्ल्यू एस मेल में जो है cut off जाएगा वह छियासठ से सत्तर, छियासठ से सत्तर जो है जिनके भी मार्क आ रहे हैं वह निश्चित हो जाए, वह उनका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट आने की संभावना है। इसी तरह ई डब्ल्यू एस फीमेल की बात करते हैं तो ई डब्ल्यू एस फीमेल में पचपन से सत्तावन, पचपन से सत्तावन कटअप जाने की संभावना है। इसी तरह जहाँ तक बीसी की बात करते हैं तो बीसी मेल में जो है छियासठ से सत्तर, छियासठ से सत्तर मार्क के बीच इनका कटअप रहने वाला है। इसी तरह बीसी फीमेल की बात करते हैं तो पचपन से अंठावन, पचपन से अंठावन के बीच इनका कटअप रहेगा। चलिए वहीं ईबीसी की बात करते हैं, ईबीसी की तो ईबीसी मेल में का जो कटअप हो जाएगा वो बासठ से छियासठ, जी बासठ से छियासठ। इसी तरह फीमेल की बात करते हैं तो बावन से पचपन, बावन से पचपन मार्क के बीच जो है इनका कटअप रहेगा। इसी तरह यदि हम एससी की बात करते हैं, एससी की बात करते हैं तो एससी मेल के लिए जो है तिरपन से छप्पन के बीच जो है कटअप रहेगा। वहीं फीमेल की बात करते हैं तो इक्यावन से तिरपन मार्क्स यदि आ रहे हैं तो वह अपने आप को सुरक्षित समझे। इसी तरह एसटी की मेल की बात करें तो एसटी मेल में जो है तिरपन से छप्पन मार्क की संभावना है। इसी तरह फीमेल की बात करें तो पचास से बावन कटअप रहने की संभावना है। इसी तरह यदि हम पीएच विकलांग कोटा की बात करते हैं तो इनका कटअप जो है वह बावन से चौवन के बीच जो है मेल के लिए रहने की संभावना है। इसी तरह फीमेल की बात करते हैं तो अड़तालीस से बावन, सॉरी अड़तालीस से पचास कटअप रहने की संभावना है। तो इसका फाइनल जो कटअप है आपका लिस्ट है, तो इस तरह पचास प्रतिशत आरक्षण पर जो एक्सपेक्ट कटअप जो है वह है यूआर के लिए जहां अड़सठ से बहत्तर, उसी तरह फीमेल के लिए अंठावन से बासठ, ईडब्ल्यूएस के लिए छियासठ से सत्तर और फीमेल के लिए पचपन से सत्तावन और बीसी के लिए मेल के लिए छियासठ से सत्तर और, और फीमेल के लिए पचपन से अंठावन। ई बी ई बी सी के लिए जो है बासठ से छियासठ और फीमेल के लिए बावन से पचपन। एस सी के लिए जो है मेल के लिए तिरपन से छप्पन और फीमेल के लिए इक्यावन से तिरपन। तो इसी तरह एस टी के लिए जो है मेल के लिए तिरपन से छप्पन और फीमेल के लिए पचास से बावन। विकलांग के लिए जो है बावन से चौवन मेल के लिए और फीमेल के लिए अड़तालीस से पचास। तो इस तरह जो cut off है वह रहने का हंड्रेड परसेंट संभावना है। तो इस cut off के बीच जितने भी शिक्षक बहनों का मार्क आ रहा है तो निश्चित हो जाए, वह रिजल्ट हंड्रेड परसेंट आने की संभावना है। तो यदि आप मेरी चैनल पर पहली बार आए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और इसी तरह का वीडियो मैं लेकर आता रहूँगा।